दोस्तों, आज की इस वीडियो में SSC GD परीक्षा 2023 में जो होने वाली है जनवरी महीने से, उसके मैंने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लेकर आए हैं। जीके जीएस के हैं, टॉप 40 क्वेश्चन है जो आप सभी के एग्जाम के लिए काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट हो गए। दोस्तों, आपके स्क्रीन पर जो नंबर दिख रहा है, अगर आप ये पीडीएफ हम हमसे लेना चाहते हैं, फ्री में आपको पीडीएफ मिलेगा, तो आप इस नंबर पर ग्रुप पर ज्वाइन हो जाइए या फिर मुझे मैसेज करिएगा, मैं आपको पीडीएफ दे दूंगा और आप लोग ग्रुप से ज़्यादा से ज़्यादा ज्वाइन करिएगा, ठीक है। इस नंबर आप सभी के स्क्रीन पर दिख ही रहा होगा, तो इसको ज्वाइन करिएगा या फिर मैसेज करिएगा, ठीक है। ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन होंगे, आप सभी के एग्जाम के लिए काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। लास्ट में आप लोग अपना स्कोर शेयर करना कि आपके 40 प्रश्नों में से कितने राइट आंसर होते हैं। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर पूछा गया है कि भारत का 60% नमक किस राज्य द्वारा उत्पादित किया जाता है। तो फ्रेंड्स, भारत का 60% नमक जो फ्रेंड्स है वो महाराष्ट्र राज्य से यानी कि उत्पादित किया जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा option number C. Friends, question number two है कि अरुणाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा कब मिला। दोस्तों, थोड़ा तबीयत ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी आपके लिए अच्छा क्वालिटी वीडियो लाने का प्रयास करता हूं। तो फ्रेंड्स, अरुणाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा कब मिला था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि उन्नीस सौ सत्तासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएगा फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर तीन है कि बनिहाल दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपको किसी भी प्रश्न का आंसर पहले से पता है तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा। तो फ्रेंड्स, बनिहाल दर्रा जो है ये भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएगा फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फोर है कि भारत में कोयर उद्योग मुख्य रूप से किस राज्य में केंद्रित है। चलिए सभी फ्रेंड्स राइट आंसर बताएंगे। तो फ्रेंड्स, भारत में कोयर उद्योग मुख्य रूप से किस राज्य में केंद्रित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, केरल राज्य में। ध्यान से देख लीजिएगा, ऑप्शन नंबर बी केरल राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएगा फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फाइव है कि 2010 में किस बंदरगाह को भारत का तेरहवां प्रमुख बंदरगाह घोषित किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 2010 में किस बंदरगाह को भारत का तेरहवां प्रमुख बंदरगाह घोषित किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा friends option number C, Port Blair को। इस प्रश्न का friends option number C right answer हो जाएगा, पोर्ट ब्लेयर। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएगा फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि राष्ट्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी उद्यमशीलता एवं प्रबंधन संस्थान किस राज्य में स्थित है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, राष्ट्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी उद्यमशीलता एवं प्रबंधन संस्थान जो फ्रेंड्स है ये स्थित है यानी कि हरियाणा राज्य में। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B Haryana. Next question आप सभी बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सेवन है कि गुरु शिखर चोटी भारत के किस राज्य में स्थित है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा गुरु शिखर चोटी ये राजस्थान राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताया गया फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर आठ है कि भारत म्यांमार फ्रेंडशिप रोड भारत के किस राज्य को म्यांमार से जोड़ती है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर आप लोग बताइएगा। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा option number A Manipur. Next question देखेंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर नाइन है कि भारतीय वन अनुसंधान संस्थान किस स्थान पर स्थित है?
तो फ्रेंड्स राइट आंसर की अगर हम बात करें कि भारतीय वन अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर स्थित है, तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि देहरादून में। ध्यान से देख लीजिएगा option number B Dehradun. Next question बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर टेन है कि अमरावती जलाशय भारत के किस राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है? तो फ्रेंड्स अमरावती जो जलाशय है ये भारत के इंदिरा गांधी वन्यजीव अभ्यारण्य राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है। तो राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि जोहेर जल डमरू मध्य किन दो देशों को अलग करता है? चलिए सभी फ्रेंड्स राइट आंसर बताएंगे। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न के राइट आंसर की अगर हम बात करें तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा सिंगापुर व मलेशिया को। इस प्रश्न का friends option A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएगा फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर बारह की मकराना निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? तो क्वेश्चन को देखकर आपको पता ही चला होगा कि किस लेवल का क्वेश्चन मैं करा रहा हूं आपके लिए। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा अरब सागर में। मकराना जो फ्रेंड्स है निम्नलिखित में से किस स्थान पर है? तो अरब सागर में। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन तेरह की वखान कॉरिडोर किन दो देशों के बीच थल सीमा का निर्माण करता है? तो वकान जो फ्रेंड्स कॉरिडोर है ये किन दो देशों के बीच थल सीमा का निर्माण करता है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा अफगानिस्तान व चीन। इस प्रश्न का option number C right answer हो जाएगा अफगानिस्तान व चीन के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर चौदह है कि समुद्र तल से अंटार्कटिका की औसत ऊंचाई कितनी है? तो मेरे प्यारे दोस्तों समुद्र तल से अंटार्कटिका की ऊंचाई जो फ्रेंड्स है पचहत्तर सौ फीट है। तो राइट आंसर क्या होगा? सात हज़ार पाँच सौ फीट। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर है हमारा पंद्रह। चलिए आप लोग इस प्रश्न का राइट आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में सभी फ्रेंड्स बताएंगे। जितने भी फ्रेंड्स इस वीडियो को देख रहे हैं सभी लोग इस वीडियो का इस प्रश्न का आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। बाल्टिक समुद्र को उत्तरी समुद्र से मिलाने वाली नहर कौन सी है? चलिए सभी फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग बताएंगे, इसका आंसर आप लोग बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स पूछा गया कि वेदों में संपूर्ण सच्चाई निहित है, किसका कथन है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर की बात करें कि वेदों में संपूर्ण सच्चाई निहित है या कथन जो फ्रेंड्स किसका है, तो राइट आंसर हो जाएगा option number C Dayanand Saraswati का। तो option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन है सत्रह कि भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स भारत का नेपोलियन जो फ्रेंड्स है वो कहा जाता है समुद्रगुप्त को। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन अठारह पूछा गया कि फ्रांसीसी क्रांति किस वर्ष हुई थी? तो मेरे प्यारे दोस्तों फ्रांसीसी क्रांति जो है ये हुई थी हमारी ग्यारह सौ नवासी में। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ग्यारह सौ नवासी। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि टंगस्टन उत्पादन के लिए प्रसिद्ध डेगाना खान किस राज्य में स्थित है? चलिए सभी फ्रेंड्स राइट आंसर बताएंगे। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न के राइट आंसर की बात करें तो इस प्रश्न का friends option number C right answer हो जाएगा, यानी कि राजस्थान राज्य में। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन ट्वेंटी है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सहतूत रेशम उत्पादित करता है?
तो इनमें से कौन सा राज्य है जो सहतूत रेशम का उत्पादन करता है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि कर्नाटक राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 21 है कि दक्षिण पश्चिम मानसून निम्नलिखित में से किस प्रदेश में सर्वप्रथम प्रवेश करता है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा दक्षिण पश्चिम मानसून जो फ्रेंड्स है ये निम्नलिखित में से किस प्रदेश में सर्वप्रथम प्रवेश करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी केरल में। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 22 है कि राजाजी राष्ट्रीय पार्क एक प्राकृतिक आवास है, ये किस लिए विख्यात है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ये एशियाई हाथी का। इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर हो जाएगा एशियाई हाथी के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 23 है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में तांबा खनिज का सबसे बड़ा भंडार है? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी झारखंड में। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 24 है कि मेटूर बांध किस नदी पर बांधा गया है? चलिए सभी फ्रेंड्स राइट आंसर बताइएगा। तो फ्रेंड्स मेटूर बांध जो है ये है कावेरी नदी पर। तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स बी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको किसी भी प्रश्न में डाउट है तो आप लोग कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपका डाउट 100% क्लियर कर दूंगा। और थोड़ा तबीयत सही नहीं है इसीलिए प्रॉब्लम हो रही है, लेकिन फिर भी मैं आपके लिए प्रयास 100% करता हूं कि आपके लिए जो क्वेश्चन लाया जाए वो एकदम आपके एग्जाम से रिलेटेड हो। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 25 की प्रथम जल विद्युत शक्ति केंद्र कहां पर स्थापित किया गया है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो फ्रेंड्स 25 के राइट आंसर की बात करें अगर हम, तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि शिव समुद्रम में। दोस्तों अगर आपने यहाँ तक वीडियो देख लिया है तो आप लोग मुझे इस प्रश्न का राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताएंगे, मैं जान जाऊंगा कि आप लोग मेरी वीडियो को फुल वॉच करते हैं। तो आप लोग बताइए कि भारत की जनसंख्या कब 100 करोड़ की हो गई थी? चलिए सभी फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, सही बताइए या गलत आंसर बताइए, लेकिन आंसर जरूर कमेंट बॉक्स में बताएंगे, जिससे मुझे पता चलेगा कि आप लोग वीडियो को फुल देख रहे हैं कि नहीं देख रहे। अगर आप लोग कमेंट करके नहीं बताएंगे तो मैं समझूंगा कि आप लोग मेरी वीडियो को फुल नहीं देख रहे हैं। फिर बाद में ये मत कहना कि सर आपका पढ़ाया मेरे एग्जाम में नहीं आया, तो मैं कोई भी गारंटी नहीं लेता हूं। अगर आप लोग इसका आंसर बताएंगे कमेंट बॉक्स में तो 100% आप, मैं सोचता हूं कि आपको इस बार SSC GD वर्दी का जुनून, आपको वर्दी मिलनी ही चाहिए। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 27 है कि भारत में सर्वाधिक कोयला भंडार कहां पर पाए जाते हैं? तो फ्रेंड्स कोयला का भंडार जो फ्रेंड्स है झारखंड राज्य में पाए जाते हैं, तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 28 है कि हमारे देश का संवैधानिक नाम क्या है? तो फ्रेंड्स हमारे देश का संवैधानिक नाम है भारत अर्थात इंडिया। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स कि सरकारों द्वारा शुल्क एवं कर लगाने का अधिकार संविधान की किस अनुसूची में उल्लेखित है?
तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा सातवीं अनुसूची में। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन थर्टी की निम्न में से कौन समवर्ती सूची का विषय नहीं है? तो मेरे प्यारे दोस्तों लोक स्वास्थ्य जो है ये समवर्ती सूची का विषय नहीं है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन थर्टी है, थर्टी वन है कि भारत में कब पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया था? तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि उन्नीस सौ बासठ में। भारत में जो फ्रेंड्स पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल घोषित कब किया गया था? तो उन्नीस सौ बासठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएगा फ्रेंड्स क्वेश्चन थर्टी टू है कि भारत की मुख्य भाषा को किस अनुसूची में शामिल किया गया है? तो फ्रेंड्स भारत की मुख्य भाषा को किस अनुसूची में शामिल किया गया है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आठवीं अनुसूची में। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन थर्टी थ्री की संविधान में संघ की राजभाषा के रूप में हिंदी को कब मान्यता मिली है? तो फ्रेंड्स हिंदी को मान्यता मिली थी उन्नीस सौ उनचास में। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. Next question बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन थर्टी फाइव थर्टी फोर है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अधीन भारत के राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात की घोषणा कर सकते हैं? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न के राइट आंसर की अगर हम बात करें तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा तीन सौ बावनवा यानी कि संविधान अनुच्छेद के अंतर्गत। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन थर्टी फाइव की कौन सी भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में नहीं है? तो फ्रेंड्स वो कौन सी भाषा है? तो अंग्रेजी भाषा जो फ्रेंड्स ये संविधान की आठवीं अनुसूची में नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन थर्टी सिक्स है कि वित्तीय आपात प्रथम बार कितने दिनों तक लगाया जाता है? तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा कि वित्तीय आपात प्रथम बार जो फ्रेंड्स है दो महीने तक लगाया जा सकता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन थर्टी सेवन है कि राज्यों में राष्ट्रपति शासन संविधान के किस अनुच्छेद के तहत लगाया जाता है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन थर्टी एट है कि राज्य में आपातकाल के समय राज्य का शासन किसके हाथ में होता है? तो राज्य में आपातकाल के समय राज्य का शासन जो फ्रेंड्स होता है वो किसके हाथ में होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति के हाथ में, प्रेसिडेंट के हाथ में। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन थर्टी नाइन कि ब्रिटिश संसद के लिए चुनाव जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो फ्रेंड्स ब्रिटिश संसद के लिए चुनाव जीतने वाले प्रथम भारतीय थे दादा भाई नौरोजी। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। चलिए इस प्रश्न का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि अमेरिका की संसद का नाम क्या है। चलिए सभी फ्रेंड्स राइट आंसर बताएगा। इस प्रश्न का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। आप लोग चालीस प्रश्नों में से कितने राइट आंसर किए हैं अपना स्कोर जरूर कमेंट बॉक्स में बताया करिए। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के पास शेयर करिए जिससे और भी लोग इस तरीके की वीडियो देख सके और उनको भी बेनिफिट हो। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।